हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे एक और HCF का वर्ड प्रॉब्लम जो कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं चाहूँगा कि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो और देखो क्यों ये HCF का कॉन्सेप्ट इसमें लग रहा है, ये क्यों क्वेश्चन है HCF का। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी उसमें मैंने बताया था HCF तब लगता है बच्चों जब दो या दो से ज़्यादा लोगों में सेम चीज़ कॉमन हो। ठीक है, जैसे कि मान लो मैंने आपको बताया था कि एक टैंकर है जो कि पंद्रह लीटर का है, ठीक है, पंद्रह लीटर का है, और दूसरा टैंकर है बीस लीटर का। ठीक है, तो मैंने बताया था हमें एक ऐसा कंटेनर खरीदना है जो दोनों को भर दे, है ना। हम क्या अलग से पंद्रह लीटर के लिए ख़रीद के लाएंगे और फिर बीस लीटर के लिए ख़रीद के लाएंगे, वो तो पैसा वेस्ट है। दोनों के लिए एक ही लाना है हमें, ठीक है, कैसे भी करके। तो बच्चों हमें ऐसा कंटेनर चाहिए जो दोनों के काम आ जाए, तो इसको भी फिल कर दे और इसको भी भर दे। ठीक है, ऐसा कंटेनर चाहिए हरदम बराबर भाग में। यानी कि अगर मैं फिफ्टीन के फैक्टर निकालता हूँ तो क्या आएगा, थ्री इंटू फाइव, इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन थ्री इंटू फाइव होती है। और ऐसी ट्वेंटी को क्या लिखते हैं, टू इंटू टू इंटू फाइव। इन दोनों में कॉमन क्या है, फाइव कॉमन है। तो हम कैसा कंटेनर लाएंगे, फाइव लीटर का कंटेनर लाएंगे, है ना। अगर हम फाइव लीटर का कंटेनर ख़रीद के लाएंगे वो इसको तीन बारी में भर देगा और इसको चार बारी में भर देगा। ठीक है, कोई दिक्कत? ऐसे ही इस क्वेश्चन में भी यही कॉन्सेप्ट लगेगा। एक फ्रूट वेंडर है, ठीक है, उसके पास नौ सौ नब्बे एप्पल्स हैं और नाइन फोर्टी फाइव ऑरेंजेस हैं। उसको ऐसे पैक करना है कि वो सही मात्रा में किस में आ जाए, बास्केट में आ जाए। अब ऐसे ही सोचो, यहाँ पे ये नाइन नाइन्टी है, इमेजिन करो, और ये क्या है, नाइन फोर्टी फाइव है। तो उसको ऐसी बास्केट लानी है जिसमें इक्वल नंबर ऑफ फ्रूट्स आ जाए। ठीक है, यानी कि जो फ्रूट्स यहाँ से लेगा नाइन नौ सौ नब्बे में से जितने फ्रूट्स लेगा उतने ही फ्रूट्स नाइन फोर्टी फाइव से भी लेने पड़ेंगे उसे, सेम मात्रा में। लिखा हुआ है यहाँ पे, each basket contains only one of the two fruits. यानी कि अगर मान लो ये एक बास्केट है, ठीक है, मान लो ये एक बास्केट है, मैं इसको सबको हटा देता हूँ, ठीक है, मैं फिर से इसको बना के दिखाता हूँ आपको।
कि यहाँ पे 990 एप्पल्स है, ठीक है, 990 क्या है, एप्पल्स है, और 945 क्या है, ऑरेंजेस है। और क्वेश्चन ये कह रहा है बच्चों कि हमें इक्वल मात्रा में एप्पल्स को लेना है और इक्वल मात्रा में ऑरेंजेस को लेना है और एक बास्केट में रखना है, ठीक है। अगर मैंने इस बास्केट में, इस बास्केट में एप्पल को लिया तो ये पूरी बास्केट किसकी हो गई, सिर्फ एप्पल्स की। अगर मैंने ऑरेंजेस को लिया इस बास्केट में तो पूरी बास्केट किसकी होनी चाहिए, ऑरेंजेस की होनी चाहिए। पर एक शर्त है कि जो भी फ्रूट्स होंगे, जो भी फ्रूट्स होंगे वो इक्वल नंबर में होंगे। मान लो मैं यहाँ से 50 लेता हूँ, ठीक है, 50 एप्पल्स लेता हूँ, तो मुझे यहाँ से भी 50 एप्पल्स ही लेने होंगे, सॉरी 50 ऑरेंजेस ही लेने होंगे, ठीक है। क्योंकि ये क्या कह रहा है, एक बास्केट में, एक बास्केट में एक ही टाइप का फ्रूट होना चाहिए, दोनों में से एक ही टाइप का फ्रूट होना चाहिए और वो भी बराबर भाग में होना चाहिए, इक्वल नंबर में होना चाहिए। फिर क्या कह रहा है, find the number of fruits to be put in each basket in order to have minimum number of baskets. तो क्या कह रहे हैं बच्चों कि हमें यहाँ से और यहाँ से इक्वल नंबर ऑफ फ्रूट्स लेने हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या होनी चाहिए कि वो चाहता है कि मैं कम से कम बास्केट्स बनाऊं अपने, ठीक है, और वो तभी बना सकता है बच्चों, एक कंडीशन है कि जितने यहाँ होंगे, जैसे मान लो यहाँ से 40 लेता है वो फ्रूट्स एप्पल और यहाँ से भी 40 लेगा, तो ये बास्केट उसको कम से कम खरीदने पड़े, ठीक है। ये बात हमें समझ आ गई। ये कॉन्सेप्ट भी HCF है, क्यों? क्योंकि एक बंदा ही दोनों पे डिपेंडेंट है, यानी कि दोनों की कॉमन चीज़ इसके पास आएगी। जब भी ऐसा हो कि दो लोगों की कॉमन चीज़ एक के पास आए तब HCF लगता है। तो बच्चों आपको ये समझ आ गया इसमें HCF क्यों लगा, ठीक है, ये बात आपको अच्छे से समझ आ गई। अब बस हमें इसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले बच्चों आपको ये दे रखा है कि यहाँ पे 990 क्या है, एप्पल्स हैं, और 945 क्या है, ऑरेंजेस हैं, ठीक है। अब 990 का आप प्राइम फैक्टर निकालो, वो क्या आएगा, देखो इसको तो पता ही है 99 इंटू टेन लिख सकते हो आप, और ये होता है 3 इंटू थर्टी थ्री, और इसको हम लिख सकते हैं 3 इंटू थ्री इंटू इलेवन, और 10 को लिख सकते हैं बच्चों 2 इंटू फाइव, ठीक है। सिमिलरली बच्चों यहाँ पे 945, इसका तो मेरे को करके देखना पड़ेगा, तो 945, तो सबसे पहले 5 से करके देख लेते हैं, 1 एट नाइन आ रहा है। थ्री से करके देख लेते हैं, थ्री सिक्स सिक्सटी थ्री, थ्री फिर से टू और वन, फिर से थ्री सेवन और सेवन। तो इसका प्राइम फैक्टर क्या हो गया बच्चों, three into three into three into five into seven. अब इनमें कॉमन क्या है, अब HCF निकाल रहे हैं बच्चों, किसका, नाइन नाइन्टी और नाइन फोर्टी फाइव। तो जो कॉमन है वो निकालो, थ्री और थ्री, ये रहा थ्री और थ्री, फाइव और फाइव, जो कॉमन है वो निकाल दिया, three into three into five, यानी कि फोर्टी फाइव उसको फ्रूट्स लेने होंगे। क्या कह रहा था बच्चों कि इक्वल नंबर ऑफ फ्रूट्स होने चाहिए, तो वो कितने होंगे, फोर्टी फाइव होंगे, यानी कि यहाँ से भी फोर्टी फाइव एक बार में इस बास्केट में रखेगा, फिर यहाँ से फोर्टी फाइव लेगा, एक बास्केट बना लेगा उसकी, फिर से यहाँ से फोर्टी फाइव लेगा, एक बास्केट बना लेगा, यहाँ से भी फोर्टी फाइव ही लेगा, एक बास्केट बना देगा। ये बात आपको समझ आ गई।